खटाखट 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 आता रहेगा।
अरे रुक जा रुक जा rahul gandhi, खटाखट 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 खटाखट। अरे यहाँ ढोल नगाड़ा बजा रहा है क्या, या modi नाच रहा है, ढंगा डंगा ढंगा डंगा कर रहा है? अरे rahul gandhi जी, तुम भी modi की तरह जुमला देने लग गए हो लगता है। जब चुनाव आता है जब जब जुमला देते हो उसके बाद सो जाते हो। modi जी ने जुमला दिया था पंद्रह पंद्रह लाख रुपया देंगे, अभी धेला नहीं मिला है। अब तुम बोल रहे हो कि जिस घर में लुगाई है लुगाई, उसको एक साल, एक साल में एक लाख रुपया देंगे। अरे दे भी गया, खाली पागल बना रहा है हम लोगों को। सही सही बता दे तू मेरे को, मेरे पास बहुत लुगाई है। <laughs> पहले तू स्कीम बता, उसके बाद लुगाई का जुगाड़ मैं अपने आप कर दूंगा। बता जल्दी क्या स्कीम है तेरी?
मेरे दिमाग में एक नंबर है।
अरे भाई साहब, तेरे दिमाग में एक नंबर है तो मैं क्या चाटू? नहीं नहीं, तेरे नंबर से मेरे को क्या होने वाला है? जो काम की बात है वो बता। तूने बोला है जिस घर में एक लुगाई है उसको एक लाख रुपया साल का, मतलब महीने का आठ हजार पाँच सौ रुपया खड़ा खड़ खड़ा खड़ खड़ा खड़ आता रहेगा। अबे आता भी रहेगा या खाली बैंक से जाता रहेगा? <laughs> सही सही बता क्या स्कीम है। मेरे पास मेरी लुगाई बैठी है, इनको बहुत चिंता हो रही है, बोल रही है rahul gandhi से पक्का पूछो, अगर पैसा मिलेगा तो वोट देंगे, वरना rahul gandhi जी हम तो modi को ही वोट देंगे, चाहे कुछ मिले ना मिले, पर हर हर modi घर घर modi जरूर करेंगे। <laughs> जल्दी बताओ।
हिंदुस्तान की,
हिंदुस्तान की? अरे ये मेरी लुगाई प्योर हिंदुस्तान की है, बाहर देश अंग्रेजों की नहीं लाया हूँ। अरे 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 तू खाली मेरा दिमाग क्यों चाट रहा है? मेरी लुगाई बहुत टेंशन में है, बोल रही है साल का एक लाख रुपया मिलेगा। बलमा जी, बलमा जी मेरी लाली लिपस्टिक मैं खुद ही ले आऊंगी। <laughs> अरे जल्दी बता दे rahul gandhi, ये घरवाली मेरे को रोटी नहीं देगी शाम को, जल्दी बता।
हर गरीब परिवार में एक महिला को,
बैंगन। अबे rahul gandhi जी, तू बोल रहा है कि हर गरीब परिवार में एक महिला को, अबे जिसकी दो महिला है वो कहा गंगा जी नहाने जाएगा क्या? हैं? या ढोल तमाशा बजाएगा? ऐसे नाइंसाफी मत कर भाई, मेरी दो लुगाई है, मैं दोनों लुगाइयों के एक एक लाख रुपया लूंगा। अगर मंजूर है तो वोट दूंगा, वरना मैं, मैं तेरे को वोट नहीं दूंगा। मैं modi जी को फोन लगा के बताऊंगा कि modi जी हमारे साथ अंधविश्वास कर रहा है, घरों में लड़ाई मचवाएगा ये, एक लुगाई को देगा दूसरी लुगाई को नहीं देगा। बाप रे बाप, ये तो घर घर में लड़ाई करवाएगा लगता है। सही सही बता पूरी जानकारी, तभी मैं modi जी को बताऊंगा। modi जी भी पूरा सबूत के साथ बात सुनता है, ठीक है? जल्दी बता।
अच्छी तरह सुनिए,
जमाइला और क्या मैं कच्ची तरह सुन रहा हूँ। अरे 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 कच्ची बॉडी चड्डी मांग मांग कर मेरी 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 धोती फट गई है rahul gandhi जी। ये modi सरकार में इतनी महंगाई हो गई, इतनी महंगाई हो गई, इतनी महंगाई हो गई, धोती के नीचे कच्छा भी नहीं है।
और दो दो लुगाइयों के खर्चे उठा रहा हूँ। और अब तुम बोल रहे हो अच्छी तरह सुनो। अरे मेरे कान ऐसे खुले हैं जैसे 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 उसके कुत्ते के कान खुलते हैं ना, लोमड़ी के, भेड़िए के, ऐसे कान खड़े करके सुनता हूँ तेरा भाषण, क्योंकि दस साल से गरीबी का मारा घूम रहा हूँ मैं इधर उधर, कोई मेरे को चारा नहीं मिल रहा कहीं भी। जल्दी बताओ तुम क्या कह रहे हो, अच्छे से सुन रहा हूँ।
साल का 1 लाख रुपया बैंक अकाउंट में डाल देगी।
अरे मेरी लुगाइयों सुन रही हो, सुन रही हो, कांग्रेस सरकार बोल रही है साल का एक लाख रुपया महिलाओं के बैंक अकाउंट में डाल देगी। <laughs> अब मेरी दो लुगाई है तो दो लाख आएगा, अगर मैं चार लुगाई ले आऊंगा तो चार लाख आएगा, अगर मैं दस लुगाई ले आऊंगा तो साल का दस लाख रुपया आएगा। बाप रे बाप, फिर तो मौज हो जाएगी। साल का दस, दो साल का बीस। modi जी के पंद्रह लाख गए खाने खीस। खिसकाओ खिसकाओ, modi जी के पंद्रह लाख हमको नहीं चाहिए, हम तो सिर्फ rahul gandhi के चाहिए लाख लाख रुपया। <laughs> अरे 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 अरे, ओए ओए rahul gandhi जी, तू हमको पागल बना रहा है। मेरी लुगाई बोल रही है उई, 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 उई। ये तेरे को समझ में नहीं आएगा, कोडवर्ड है हम लोगों का। मेरी लुगाई बोल रही है कि एक महिला को देगा या दो लुगाइयों को देगा, क्योंकि मेरी दो लुगाई हैं, दोनों के बारे में बता सही सही। मेरी लुगाई बहुत परेशान हो रही है तेरा भाषण सुन सुनकर, ऐसे ही तेरा भाषण समझ नहीं आता हमको, बोलता क्या है करता क्या है, जल्दी बता।
आप अगर गरीब हो,
बैंगन। अबे rahul gandhi जी, हम गरीब नहीं है, हम टाटा बिरला की औलाद है। हगने जाते हैं तो हेलीकॉप्टर लेके जाते हैं, तेरे को पता नहीं है हम लोगों के पास हेलीकॉप्टर है। गुड़ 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 गुड़। अबे rahul gandhi जी, हम गरीबों के तू मजा ले रहा है, दिख नहीं रहा मेरी हालत। मैंने तेरे को बोला मेरे, मेरी धोती के नीचे कच्छा नहीं है। अरे इसी से समझ जा, जब हम लोगों के पास कच्छा नहीं है तो बैंक में कोई पैसा बचा नहीं है। <laughs> दस साल में सारा खत्म हो गया, समझ गया। और मेरी लुगाई जब से शादी करके आई है वही लहंगा चुन्नी और घाघरा पहन के बैठी है। जा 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 modi जी का ऑनलाइन मैपिंग ड्रोनिंग से देख हम लोगों को। हम बैठे हैं यहाँ फुटपाथ पर और बकरी का दूध पीते हैं, नहीं नहीं पीते नहीं है, बकरी का दूध बेचकर ही हम अपना गुजारा कर रहे हैं इतनी महंगाई में। अब पकोड़ा बेरोजगार तो हम कर नहीं सकते क्योंकि सरसों तेल नहीं है, गैस सिलेंडर नहीं है। <laughs> अब बताओ, अरे तू मेरे को घुमा क्यों रहा है भाई साहब पंद्रह लाख के बारे? अरे बाप रे बाप, पंद्रह लाख हमको लगता है पागल कर देगा यार। एक पंद्रह लाख का कोई लेना देना नहीं है, इधर से एक लाख की और चर्चा करने लग गया। अरे भाई तुम हम लोगों को पागल बना बना कर वोट लेने की कोशिश कर रहे हो क्या? सही सही बता, हमको मिलेगा या नहीं मिलेगा?
अगर आप गरीब परिवार हो,
अरे मेरे rahul gandhi जी, ये गलिया ये चुबारा, modi जी यहाँ आना ना दोबारा।
हम तेरी सरकार में बन गए टाटा बिड़ला की औलाद। अरे राहुल जी, हम modi सरकार में टाटा बिड़ला की औलाद नहीं बने हैं। अरे हम गरीब हैं, गरीब थे, गरीब हैं, गरीब कर दिए गए। अरे रे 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 बाप रे बाप, ये क्या बोल दिया मैंने? मैंने कहा मेरे बाप दादा टाटा बिड़ला थे, 2014 के बाद से गरीब बन गए और अब गरीब में, गरीबी में ही जी रहा हूँ। अरे अरे पहनने को चड्डी बनियान नहीं है और तू बोल रहा है गरीब हो गरीब हो। अरे अब क्या अपना कुर्ता फाड़ के दिखाऊं या छाती फाड़ के दिखाऊं? तेरे को जब भी विश्वास होएगा क्या हम गरीब है अमीर है। ओए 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 ओए, modi जी के सरकार में rahul gandhi सोच रहा है देश में कोई गरीब ही नहीं बचा, सब अमीर कर दिए modi जी ने। <laughs> अरे rahul gandhi जी, मैं बिल्कुल गरीब हूँ, पर ये एक तेरा 1 लाख रुपया कैसे मिलेगा हम लोगों को, क्या क्या कंडीशन है वो बता, मैं तेरी सारी कंडीशन पूरी करूंगा, उसके बाद तो मानेगा कि हम लोग गरीब हैं। ए मेरी लुगाई, तू कुछ मत बोलिए, अगर तेरी आवाज सुनी ना rahul gandhi को तो अब ये कुआरा और मेरी लुगाई को पटाकर भगा ले जाएगा और मेरे को एक साल का 1 लाख का नुकसान हो जाएगा। नहीं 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 नहीं, नहीं मेरी लुगाई तू चुप रह और सुन, ये घूंघटा मत उठाना, ये घूंघटा जो उठ गया तो मेरी लुगाई चली जाएगी, मेरे 1 लाख का नुकसान वो भी बहुत बड़ा हो जाएगा। अरे बाप रे बाप, क्या बोल रहा हूँ मैं, मेरे को तो 1 लाख की बहुत चिंता हो रही है, 2 लाख रुपया मिलेगा। <laughs> अरे rahul gandhi जल्दी बताओ क्या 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 वो तुमको फार्म चाहिए, कंडीशन है जिससे मुझे मेरी लुगाइयों का पैसा मिलेगा, जल्दी बताओ।
चाहे मजदूरी करते हो,
अरे बाप रे, मैं तो मजदूरी नहीं करता, ना ही मेरी लुगाई करती। अरे rahul gandhi जी, हम तो मजदूरी नहीं करते, और कोई कंडीशन है क्या?
चाहे खेती करते हो,
अबे खेती क्या मैं अपने बालों में करूं? मेरे पास जमीन नहीं है rahul gandhi जी, मैं खेती भी नहीं करता। लगता है मेरे लुगाइयों को मेरा एक एक लाख रुपया नहीं मिलेगा। <laughs> और भी कोई कंडीशन है क्या, जल्दी बताओ।
छोटे कारखाने में काम करते हो,
अरे राहुल भाई साहब, ना तो मैं मजदूर हूँ, ना मैं खेती करता और ना मैं किसी कारखाने में काम करता। मैं तो अपनी लुगाइयों के आंचल में घुस के घुस के आराम करता हूँ। <laughs> और modi सरकार में फ्री अनाज राशन पानी खाता हूँ। देखो देखो कितना भला कर रहा है modi सरकार, फ्री फंड में सरसों तेल दे रहा है, चीनी दे रहा है, चावल दे रहा है, गेहूं दे रहा है। अरे बाप रे बाप, कोई कमाने तमाने की जरूरत नहीं है, सरकारी हॉस्पिटल में इलाज हो जाता है। अब क्या भाड़ में जाएं, कोई काम करने की जरूरत नहीं है modi सरकार में। देखो देखो, नेता हो तो modi जैसा हो, ऐसे ऐसे नेता की जरूरत है हमको। अब तू कह रहा है कि खेती करते हो, मजदूरी करते हो? अरे अरे हमको खेती मजदूरी में लगाएगा तू, जब जाके हमको 1 लाख रुपया मिलेगा। नहीं नहीं भाई साहब, मैं कुछ नहीं करता, तुमको 1 लाख रुपया देना है वो नहीं देना है मुझे बताओ पहले।
आपके परिवार में एक महिला को
अरे यार rahul gandhi जी महिला महिला चिल्ला रहा, लगता है महिला महिला की तेरे को बहुत याद आ रही है। पहले तू शादी कर ले यार, बार बार महिला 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 महिला। अबे 1 लाख रुपया कैसे मिलेगा, कितना मिलेगा, साल में मिलेगा या एक महीना महीना मिलेगा? खटाखट खटाखट तो चिल्ला रहा है, पर मिलेगा कैसे ये तो बता दे। बार बार महिला महिला करके मेरी लुगाइयों की तरफ उंगली कर रहा है तू, ऐसे काम नहीं चलेगा, वरना मैं modi जी को फोन कर दूंगा कि महिला सुरक्षा नहीं, महिला सुरक्षित नहीं है तेरी सरकार में। ये देखो क्या हो रहा है मेरी लुगाइयों के साथ, जल्दी बता दे वरना मैं modi जी को फोन मिलाने वाला हो रही हूँ।
महीना का 8,500 रुपया,
अरे बाप रे बाप, तेरी जबान है क्या है यार, मेरे को समझ नहीं आ रहा। अभी तो बोल रहा था साल का 1 लाख रुपया, अब बोल रहा है 8,500 रुपया महीने का। अरे मेरी लुगाई, समझ में आ रहा है तेरे को इसकी, इसकी स्कीम? लगता है तुमको भी स्कीम समझ नहीं आएगी ना मेरे को आएगी, ये तो modi जी बताएगा इसकी हकीकत क्या है। अरे अरे सीधा सीधा बता देना, आखिर मिलेगा कैसे पैसा? 8,500 महीना और उसको हम गुना करेंगे उससे क्या बोलते हैं, ए, 12 से तो ये हो गया 1,02,000 रुपया। मतलब पहले बोल रहा है 1 लाख, अब 2,000 रुपया क्या क्या बाबा जी ले जाएगा क्या? सही सही बता यार rahul gandhi, समझ नहीं आ रहा क्या बोल रहा है तू।
साल का 1 लाख रुपया सरकार बैंक अकाउंट में डाल देगी।
अच्छा मतलब महीने का 8,500 रुपया और जब पूरा साल खत्म होएगा तो 1 लाख रुपया। बाप रे बाप, बहुत अच्छी स्कीम है, बहुत अच्छी स्कीम है ये, modi जी की 15 लाख से तो अच्छी स्कीम है। अभी वो पैसा आएगा कैसे? जरा वो, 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 वो तू भाषण में बोल रहा था टीवी पर, खटाखट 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 मचा भच भचा भच भचा भच, वो बोल के सुना, मेरे को बहुत अच्छा लगा। वो खटाखट मैसेज आता है ना, टिडिंग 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 टिडिंग, वो बोल के बता, फिर मेरे को विश्वास हो जाएगा कि rahul gandhi पैसा जरूर देगा हम मेरी लुगाइयों को। <laughs>
खटाखट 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 आता रहेगा।
वाह rahul gandhi जी वाह, दिल गार्डन गार्डन हो गया। modi ठाकुर तो गयो गयो गयो, modi ठाकुर गयो, modi तो गयो। <laughs> अभी modi जी को फोन लगाकर खुशखबरी सुनाता हूँ। ट्रिंग ट्रिंग, ए गूगल एलेक्सा, modi जी को फोन लगाया जाए nine nine sign sign, modi ji का नंबर पॉइंट पॉइंट। <laughs> हाँ बैल गई बैल गई। अरे modi जी हेलो, modi जी बोल रहे हो ना? अरे पहले कुछ मत बोलो, मैं बोलूंगा। rahul gandhi मेरी लुगाइयों के खाते में साल का 1 लाख रुपया देगा, महीने का 500 रुपया देगा। इस हिसाब से तो modi ठाकुर तो गयो, modi तो गयो। modi जी कैसा लग रहा है तुमको? rahul gandhi एक एक लाख रुपया सारी लुगाइयों को देगा। <laughs>
उनको जो करना है करे।
अरे अरे मेरा modi जी गुस्सा हो रहा है। <laughs> modi जी तेने पंद्रह लाख नहीं दिए, कम से कम हम rahul gandhi पर विश्वास करके उसको वोट देकर जिताएंगे। नहीं नहीं modi जी मैं नहीं जिताऊंगा, ये सारे गरीब जिताएंगे, तो मैं भी, मैं, मैं, मैं भी एक वोट दे दूंगा। क्या पता म-, मेरी लुगाइयों को एक एक लाख रुपया साल का मिल जाए। आपकी सरकार में तो मिला नहीं। 2024 में आपने बोला पंद्रह पंद्रह लाख रुपया सभी गरीबों के बैंक अकाउंट में आएंगे, अभी तक नहीं आया। और जनधन खाता और खुलवा दिया, उसमें से 20 रुपया, 2 रुपया, 4 रुपया कटता रहता है। अब बताओ modi जी तुम क्या करोगे? तुम्हारा वो, वो, वो क्या बोलते हैं, वो फिल्म देखी थी ना, ठाकुर तो गयो गयो, rahul gandhi आयो ठाकुर गयो। <laughs> अरे modi जी rahul gandhi लाइन पर है, कुछ बोलना है उनको। ए rahul gandhi जी, modi जी भी लाइन पर है, कुछ बोलेगा, सुनो ध्यान से इस बात को।
आज दुश्मन को भी पता है।
दुश्मन को पता है, अरे दुश्मन न करे राहुल ने ऐसा काम किया है, सभी लुगाइयों के खाते में पैसा देने का वादा किया है। अरे modi जी एक एक लाख रुपया साल का देने की बात करी है, अगर मेरी लुगाई को 10 साल भी एक एक लाख रुपया आता रहा तो 20 लाख रुपया हो जाएगा। नहीं 10 लाख, 10 दूनी 20, हाँ 20 साल तक तो 20 लाख रुपया आएगा। तुम्हारे 15 लाख से भी 5 लाख ज्यादा आएगा। <laughs> देखा कितनी अच्छी स्कीम है। अब ये modi है, इसके बारे में क्या कहोगे? राहुल जी बोल रहा है, पूछो पूछो आगे modi क्या कहना चाहता है, बताओ modi जी क्या कहना चाहते हो?
ये modi है।
modi है या modi था? अरे modi जी मैं तभी तो कह रहा हूँ, एक मिनट रुको, मैं rahul gandhi की वो, वो, वो क्या बोलते हैं आवाज को म्यूट कर दूं। टिंग। हाँ modi जी, अरे modi जी modi है नहीं modi था। सारी देश की जनता चिल्ला चिल्ला कर बोल रही है, मेरे गांव मोहल्ले पूरी बस्ती में बात हो रही है कि सभी लुगाइयों के खाते में एक एक लाख रुपया आएगा। सब दो दो तीन तीन चार चार लुगाई लेके बैठे हैं, 2 लुगाई तो मेरे पास ही है, देखो 2 लाख तो मेरा हो गया। अरे सब बोल रहे हैं rahul gandhi को वोट देंगे। इससे पहले कि rahul gandhi को वोट दें, आप एक काम करो, हम गरीबों के खाते में पंद्रह पंद्रह लाख रुपया डाल दो। अभी एक महीने के अंदर अंदर चुनाव होने वाला है। modi जी मैं तुम्हारा ही चेला हूँ, 2014 से पहला हूँ, नहीं नहीं मेरा मतलब है 2014 से आपके साथ घूम रहा हूँ। चुनाव चुराए चुराए पर जाकर हर हर modi घर घर modi मैं ही तो करता हूँ। जनता ये, ये कुछ वही तो हैं जो बोलते हैं ये modi के चमचे हैं, अंधभक्ति करते हैं। अरे modi जी पंद्रह पंद्रह लाख रुपया डाल दो, वरना modi तो गयो गयो, समझे कुछ?
ये modi है, घर में घुसकर मारता है।
अरे अरे modi जी, अरे हेलो हेलो rahul gandhi, अरे बाप रे बाप, rahul gandhi तो फोन काट दिया। modi जी मारने के बाद आती है तो rahul gandhi फोन काट कर भाग गया। अरे मेरे को फंसा गया। अरे modi जी, ओए modi जी, मैं तो तेरे को ही वोट दूंगा, मेरे को घर में घुस के मत मारना। जब 2014 में तूने भाषण दिया था पंद्रह पंद्रह लाख का, मैंने तब भी तेरे को वोट दिया था। अब ये rahul gandhi हमको लालच दे रहा है कि एक एक लाख रुपया देगा, हमको वोट दो। modi जी मैं तो आप ही को वोट दूंगा, पर, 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 पर मेरे को मारना मत modi जी, मैं तो दो दो लुगाइयों से ही पिट पिट कर मरा हुआ हूँ, और तुम मारोगे तो लगता है मेरी सांसें रुक जाएंगी। modi जी। अरे हम दो दो लुगाई होने के बाद ऐसे कैसे मार जाएगा मेरे लोग के? मेरा लोग कोई फालतू है क्या? सारा देश rahul gandhi का वोट देगा तो क्या modi घर घर घुस के मारेगा सबको? अरे modi जी, तेरी सरकार में हमको तेरा वो आवास योजना का घर नहीं मिला है, हम तो रोड पे घूमते हैं। अरे घर में घुस के मारेगा कैसे, हम तो रोड पे रहते हैं। <laughs> देखा देखा, अरे मेरे billu खसम, मेरे billu भतार, तेरे को लगता है तू चमचा बन गया modi जी का। अरे modi जी, हम तेरे को वोट दे देंगे, पर हम गरीबों के खाते में पंद्रह पंद्रह लाख रुपया डाल दे, वरना मैं तो rahul gandhi की वोट दूंगी, ठीक है? और मेरा लोग, मेरा खसम, मेरा भतार भी उसी को वोट देगा। कर लो तुम क्या करोगे। <laughs> बड़े आए घर में घुस के मारेंगे। हाँ modi जी।
ए दादागिरी मत।
अरे बाप रे बाप, मेरी लुगाई तू मेरे को मरवाएगी लगता है। अरे modi जी, modi जी हमको माफ कर दो, मेरी लुगाई का दिमाग इसके घुटनों में है, इसका दिमाग मैं समझा दूंगा, पर आप चिंता मत करो, मैं तो आप ही को वोट दूंगा। चल मेरी लुगाई चुप, बिल्कुल चुप हो जा, चुप। modi जी फोन काट दो, फोन काट दो, आप ही को वोट दूंगा मैं। काट दिया, टिंग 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 कट गया। अरे मेरी लुगाई modi के सामने फालतू मत बोल, modi जी बहुत टेढ़ी खीर है, ईडी वीडी छुटवा देगा तो हमारा जीना हराम हो जाएगा, समझी? अरे मेरी लुगाई नाराज हो गई। अरे बाप रे बाप, मेरी लुगाई भी नाराज हो गई, बोल नहीं रही। उधर से rahul gandhi नाराज हो गया, उधर से modi जी गुस्सा हो गया, और इधर से मेरी लुगाई नाराज हो गई। बताओ भाई, जाए तो जाए कहाँ रे भाई? कमेंट।